नमस्कार साथियों, आज फिर आप सभी साथियों का MKG nursing study point में स्वागत है। और आज फिर basic and most important MCQ लेकर आए हुए हैं, और जो कि होने वाले अभी RLM लखनऊ के एग्ज़ाम में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले हैं। वैसे तो राम मनोहर लोहिया की डेट आगे बढ़ गई है, अभी क्लियर नहीं की गई है और एग्ज़ाम तो होना ही है। वैसे कहते हैं कि जो होता है अच्छे के लिए होता है, डेट बढ़ गई है तो ऐसे बहुत सारे अब कैंडिडेट होंगे जो चाह रहे थे कि थोड़ा समय मिल जाए प्रैक्टिस के लिए, थोड़ा समय मिल जाए रिवीजन के लिए, तो उन अभ्यर्थियों के लिए ये बहुत बड़ा अवसर है। और ख़ास बात ये है कि लखनऊ जैसे सिटी में रहने के लिए आपको एक मौका मिला है, आपको अपने जीवन को लखनऊ में व्यतीत करने का मौका मिला है। अगर आप इसको अच्छा कर ले रहे हैं तो आपको नवाबों के शहर लखनऊ में रहने को मिलेगा, जहाँ को उत्तर प्रदेश का हर व्यक्ति कहीं ना कहीं लखनऊ में रहना चाहता है, लखनऊ में अपना जीवन गुजारना चाहता है। अगर आपका सपना है लखनऊ में रहने का और एक अच्छी नौकरी करने का, तो आरएमएल के लिए दिन रात एक कर दीजिए। जब तक एग्ज़ाम ना हो जाए, अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखते हुए इस प्रकार से मेहनत करिए, इस प्रकार से प्रैक्टिस करिए कि आपको एक सीट मिल जाए। चलिए शुरू करते हैं आज का पहला question. The reason why lipstick and nail polish is removed before surgery. Question कह रहा है कि वह क्या कारण है कि सर्जरी के पहले lipstick and nail polish remove कर दिया जाता है। बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और जो हमारे नर्सिंग ऑफिसर्स ओटी में काम कर रहे होंगे या जो प्री ऑपरेटिव वार्ड में होंगे तो वो लोग इसको और अच्छे से समझ रहे होंगे। और इसके अलावा जो स्टूडेंट्स अभी नए नए निकल के आते हैं वो इस चीज़ को अच्छे से समझ रहे हैं। और इसका ऑप्शन पढ़ते हैं। Option A, surgery become easier. बोला है कि सर्जरी आसान हो जाती है, क्या इसलिए हटाते हैं? अगला ऑप्शन लिखा है सर्जरी बिकम मोर सक्सेसफुल, क्या इसलिए हटाते हैं कि सर्जरी ज़्यादा सक्सेसफुल रहती है? Option C, psychological benefit to patient. क्या आपको लगता है कि किसी का आप श्रृंगार अगर यानी कि लिपस्टिक नेल पॉलिश हटा देंगे वो साइकोलॉजिकल बेनिफिट नहीं, हमारे हिसाब से तो नुकसान ही उसको लगेगा। Option D, cyanosis is checked.
क्या साइनोसिस चेक करने के लिए उसको हटाते हैं। अब इन चारों ऑप्शन में से आप करेक्ट आंसर लगाइए और उसके बाद इसका जो सही आंसर है, सही आंसर इसका डी, सही आंसर इसका होगा डी। ठीक है, अगला question, which type of burn is painless. आप लोगों को बर्न के जितने भी क्वेश्चन बनते हैं आपको वहाँ क्वेश्चन मिलेंगे। बर्न के क्लासिफिकेशन से हो, बर्न के ए, किस टाइप से उसको क्लासीफाई किया गया है, रूल ऑफ नाइन का है, डेप्थ के हिसाब से, बॉडी सरफेस एरिया के हिसाब से है, या उसका मैनेजमेंट हो, तो इस तरीके से, या उसके कॉम्प्लिकेशन हो, या उसकी सर्जरी हो, रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरी हो, ये सब आपको सर्जरी से क्वेश्चन तैयार करके जाने हैं। और इसमें कह रहा है कि which type of burn is painless, कौन सा टाइप जो है वो पेनलेस होता है। फर्स्ट ऑप्शन है third degree, A B option है फर्स्ट डिग्री, सी ऑप्शन है सेकंड डिग्री, डी ऑप्शन है नॉन ऑफ the above. ये भी ध्यान रखना है कि सारे ऑप्शन पढ़ने हैं। और जो मैं डेली तरीका आपको बता रहा हूँ कि आपको ये प्रैक्टिस, आपसे मैं दावे के साथ कहता हूँ कि अगर ये मेरा तरीका अपना लेंगे, आप दस तक गिनती लिख लीजिए, उसी के आगे जिस क्वेश्चन को आप सॉल्व कर रहे हैं अपना आंसर दीजिए, बाद में जो यहाँ से बताया जा रहा है जो उसका करेक्ट आंसर है उसको लिखिए और फिर अपने को इवेलुएट करिए। इसका लिखिए, इसका ऑप्शन पेनलेस कौन होता है आपको पता होना चाहिए। फर्स्ट डिग्री जो है उसमें पेन होता है, सेकंड डिग्री उसमें भी पेन होता है, ब्लिस्टर होते हैं, और थर्ड डिग्री जो है पूरा हर तरीके से बर्न हो चुका होता है, उसमें नर्व जो है पूरा जल चुकी होती है, इसलिए थर्ड डिग्री जो बर्न होता है उसमें पेन नहीं होता है। ठीक है, अगला question, burn severity is assessed with, यानी कि कितना गंभीर, लोग कहेंगे कितना गंभीर जला हुआ है, तो उसकी सीवियरिटी चेक करने के लिए क्या क्या है। ऑप्शन है बर्न सरफेस एरिया, क्या आप सरफेस एरिया के हिसाब से उसकी सीवियरिटी चेक करेंगे। ऑप्शन बी है डेप्थ, उसकी गहराई के हिसाब से चेक करेंगे। ऑप्शन सी है बॉडी पार्ट अफेक्टेड, क्या उसके बॉडी पार्ट जो अफेक्ट हुए उसके हिसाब से उसकी सीवियरिटी चेक करेंगे। ऑप्शन डी है ऑल ऑफ the above. तो आपको पता होना चाहिए कि जब हम इसकी सीवियरिटी को चेक करते हैं तो इसमें हम बॉडी सरफेस एरिया के हिसाब से भी चेक करते हैं, उसकी हम कितना गहराई तक कितनी लेयर उसकी जली हैं उस तक चेक करते हैं, बॉडी पार्ट कितना अफेक्ट हुए उससे भी। तो इस हिसाब से यहाँ पर हम चारों तरीके जो है एसेस, सीवियरिटी एसेस करने के लिए यूज करते हैं। ऑप्शन इसका डी सही होगा। अगला question, drug of choice to treat scabies, क्या लिखा है? स्कैबीज। तो स्कैबीज में कौन सी ड्रग जो है यूज करते हैं? ऑप्शन ए है परमेथ्रिन, ऑप्शन बी है कैलामाइन लोशन, ऑप्शन सी है टिंचर बेंजोएट, ऑप्शन डी है पोविडोन आयोडीन। तो इसका करेक्ट आंसर आप लोग लगाइए और इसके बाद आ, इसका सही आंसर है ए परमेथ्रिन। अगला क्वेश्चन, हाइपरट्रॉफी is, hypertrophy क्या होता है? Hypertrophy is option A increase in number of cell, option B increase in size of cell, option C uncontrolled multiplication, option D spread to other site. तो इसका आप लोग करेक्ट आंसर लगाइए। और इसके बाद हाइपरट्रॉफी जो है उसका सेल का जो है साइज बढ़ता है उसमें, उसके हिसाब से ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा। एच आई वी अफेक्ट्स, अगला क्वेश्चन है H I V affects. H I V किस सेल को अफेक्ट करता है? बहुत इंपॉर्टेंट और कहीं ना कहीं इससे आसपास क्वेश्चन। आपको एक एच आई वी जो हम यहाँ पर लिख दिए हैं तो इससे आपको इससे रिलेटेड जितने क्वेश्चन हैं उसको तैयार करना होगा। एच आई वी जो है मेन रूप से किसको अफेक्ट करता है? Option A B cells, option B helper T cell, I option C neutrophils, option D lymphocyte. इसका करेक्ट आंसर, करेक्ट आंसर होगा B helper T cell. Which is not cancer, सोचिए क्या कि बहुत सिंपल क्वेश्चन है, उसको सिर्फ थोड़ा ध्यान देना होगा। क्या लिखा है? Which is not लेगा यहाँ पर, नॉट को ध्यान देना है हमें कि इसमें से कैंसर कौन नहीं है। लोग क्या करते हैं कि ओमा ओमा देखते चले जाते हैं, ओमा और मियाँ, तो देखते हैं सार्कोमा कैंसर होता है, कार्सिनोमा ये भी कैंसर होता है, ल्यूकेमिया ये भी कैंसर होता है, ग्लाउकोमा क्या है? ग्लाउकोमा आई से रिलेटेड आई डिजीज है ना।
तो इस तरीके क्वेश्चन पर हमें ध्यान देना, देना होगा। इसमें कह रहा है which is not cancer, cancer कौन नहीं है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ए, ग्लाउकोमा कैंसर नहीं है, और ल्यूकेमिया कैंसर है, कार्सिनोमा कैंसर है, सार्कोमा कैंसर है। अगला, अगला question, confirmatory diagnosis of cervical cancer is, selection दिलाने वाला क्वेश्चन, इसमें लोग कंफ्यूज होंगे और कहीं ना कहीं गलत आंसर करके आएंगे, लेकिन ये पूछा हुआ क्वेश्चन है, एम्स का पूछा हुआ क्वेश्चन है, और इसको जो सही करके आया वो आज एम्स में जॉब कर रहे हैं। तो इसका ऑप्शन पढ़ते हैं, option A mammography, option B biopsy, option C colposcopy, option D pap smear. यहाँ पर कंफर्मेटरी किसका पूछा है? सर्वाइकल कैंसर का। तो सर्वाइकल कैंसर का ऑप्शन यहाँ पर बी होगा, बायोप्सी। पैप, पैप स्मीयर पर नहीं जाना है, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है aphakia. Aphakia A option phakia lens. देखिए एब्सेंस ऑफ सिलियरी बॉडी नहीं होगा, absence of lens, absence of conjunctiva, absence of pinna, तो ऑप्शन। अगला क्वेश्चन कैटारेक्ट क्या है? कैटारेक्ट पढ़िए, कैटारेक्ट क्या है? क्रिस्टलाइजेशन ऑफ प्यूपिल, प्यूपिल का, अ, क्रिस्टलाइजेशन हो जाना क्या कैटारेक्ट है? अगला बी ऑप्शन है ओपेसिटी ऑफ द लेंस, क्या opacity of the lens, lens पर ओपेसिटी हो जाने से उसको कैटारेक्ट बोलेंगे? Option C thin film over the cornea, cornea के ऊपर अगर थिन फिल्म बन जा रही तो क्या उसको कैटारेक्ट बोलेंगे? Option D opacity of conjunctiva, अगर कंजक्टाइवा में ओपेसिटी हो जा रही तो क्या उसको हम कैटारेक्ट बोलेंगे? तो इस तरीके के क्वेश्चन, एक शब्द के क्वेश्चन अगर गलत होते हैं तो बहुत बड़ा परिवर्तन आता है। सीधा वही है कि पहाड़ पर चढ़ने के बाद नीचे गिर जाते हैं थोड़ी चूक में, लोगों को लगता है बहुत सिंपल है और हवा में फेंक देते हैं आंसर। सारे ऑप्शन पढ़ने हैं और अच्छे से समझना है। इसमें आप पढ़िए कि opacity of the lens, lens पर ओपेसिफिकेशन होता है, उसको हम जो है कैटरेक्ट बोलते हैं, ऑप्शन बी। तो इस तरीके से दस क्वेश्चन आपको पढ़ने के लिए आपके पास बुक्स हैं, बहुत सारे अच्छे अच्छे संस्थान हैं, बहुत सारी कोचिंग्स हैं। आप लोगों ने बहुत कोचिंग्स के मटेरियल ले, ले रखे होंगे, वहाँ से पढ़िए। लेकिन प्रैक्टिस के तौर पर जो मैं आप लोगों को सिखाना चाहता हूँ, आप लोगों के जीवन में बदलाव लाना चाहता हूँ और अपने सपनों को साकार करने के लिए जो बदलाव लाना चाहता हूँ, बदलाव के लिए मैं कोशिश यही करता रहूँगा कि 10 क्वेश्चन आप लोगों को प्रैक्टिस कराऊँ। अगर जो भी कैंडिडेट्स, मैं दावे के साथ कहता हूँ कि कुछ दिन हमें 10 मिनट डेली दे, 10 से 15 मिनट, और आपके जो 23 घंटे 50 मिनट 45 मिनट का आपका जो पूरा समय है वो आपका है। सिर्फ आप हमें 10 से 15 मिनट दीजिए और इस तरीके से अगर लगातार आप देते रहे तो आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव आ जाएगा। ये बदलाव आपके जीवन को बदल देगा, आपके माता-पिता के सपनों को बदल देगा, आपके जितने भी सगे संबंधी होंगे सभी के रुतबा अलग हो जाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का, और इसी प्रकार से आप लोग विश्वास बनाए रखिए और मैं आप लोगों के लिए अच्छा अच्छा कंटेंट, अच्छे अच्छे क्वेश्चन लेकर के आता रहूं। Thank you very much.